Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी दोस्त मीनाक्षी और आप देख रहे हैं live life with sajawat। तो आज है रामनवमी, नवरात्रि का आखिरी दिन है और नवरात्रि के आखिरी दिन हम कन्या पूजन करते हैं। कन्याओं को अपने घर पे बुलाते हैं, उन्हें भोजन कराते हैं। बट आज हम ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि आप सबको पता है कोविड चल रहा है, जिसकी वजह से हम नहीं चाहते किसी के बच्चे हमारे घर पर आएँ और हमारे बच्चे किसी के घर पे जाएं। तो जो प्रसाद होगा वो हम मंदिर में बंटवा देंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ले चलती हूँ अपने पूजा घर में, वहाँ हम पूजा कर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ हमारे किचन में क्या-क्या पक रहा है।
ये देखिए हमारे ज्वारे कितने बड़े हो चुके हैं और जिन्होंने मेरा व्लॉग देखा होगा जब मैंने कलश स्थापना करी थी उस टाइम पर मैंने ये ज्वारे आपको दिखाए थे जब मैं इसे उपजा रही थी। और ये मैंने मिट्टी में उपजाए हैं, बहुत ही अच्छी ग्रोथ हुई है। मुझे थोड़ा डाउट हो रहा था पता नहीं मिट्टी में होंगे नहीं होंगे, क्योंकि मैंने हमेशा रेत में ही ज्वारे उपजाए हैं, बट हाँ मिट्टी में भी बहुत अच्छे हुए हैं। और ये कर रही हैं मेरी जेठानी जी पूजा। पूजा शुरू हो चुकी है, मेरी जेठानी जी करेंगी और उसके बाद फिर मैं करूँगी। और हमने पूड़ियाँ पूजा के लिए पहले से बना ली थी, उसके बाद हम और खाना बाद में बनाएंगे। पहले हमने सोचा हम सब पूजा कर लेते हैं, उसके बाद हम फिर और खाना बनाएंगे। और यहाँ पर मैं पूजा कर रही हूँ, अब मेरी बारी आ गई है।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
और बिटिया रानी सुबह छः बजे से नहा धोकर तैयार हो चुकी थी कि इनविटेशन आएगा कन्या पूजन का और हम जाएंगे, बट हमने इन्हें मना कर दिया था कि आपको कहीं भी नहीं जाना है। और ये बन रही है आलू टमाटर की सब्जी, साथ में सूजी के हलवे की तैयारी हो रही है। तो मैं सूजी को भून रही हूँ, जब तक इसका गोल्डन कलर नहीं हो जाएगा तब तक मैं इसे भूनती रहूँगी। और ये बन रही है हमारी चावल की खीर। हमेशा चावल की खीर ही बनती है और सबको बहुत पसंद है। और यहाँ मैंने आलूओं को मैश करके रख दिया है, ये तैयारी हो चुकी है हमारे कचौड़ी बनाने की। तो अभी तो फ़िलहाल यही बन रहा है। और ये देखिए यहाँ हल्की फुल्की आज बारिश हो रही है, बहुत ही प्यारा खुशनुमा मौसम हो रहा है।
देख लीजिए मैंने दो दो सैनिटाइज़र रख रखे हैं अपने कमरे में।
तो अब मैं आपके साथ शेयर करती हूँ वो कौन सी चीज़ है जिससे मुझे बहुत नफ़रत है। मैं नहीं चाहती वो मेरे कमरे में रहे, उसका आना मुझे बिल्कुल बर्दाश्त नहीं है और फिर भी वो आ जाती है। देख लो कौन है वो।
ये मुझे मेरे कमरे में बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मुझे पता है आप सबके घर में भी ये पाई जाती होंगी, बट मुझे इनसे बहुत नफ़रत है। मैं इन्हें देखना भी पसंद नहीं करती हूँ। और मैंने यूट्यूब पे काफ़ी सारे वीडियोस देखी, छिपकली भगाने के उपाय देखे, बट कोई भी अभी तक सफल नहीं हो पाया है। अगर आपके पास कोई और उपाय हो तो प्लीज़ यार मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मुझे इसे अपने रूम में से दफ़ा करना है बस। ये देखिए पतिदेव बाहर से आए हैं और जब भी ये बाहर से आते हैं मैं इनके हैंड वॉश करवाती हूँ, उसके बाद मैं इन्हें फुली सैनिटाइज़ करती हूँ। प्लीज़ आप भी इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखिएगा।
सो गाइज़, हमेशा होता है जब भी मेरे घर में कोई भी नई चीज़ आती है मैं आप सबके साथ ज़रूर शेयर करती हूँ। तो मैं दिखाती हूँ मेरे घर में ऐसा क्या आ गया है जिससे कि मैं तो बेहद खुश हूँ और समर सीज़न में उसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो चलिए चलते हैं दूसरे कमरे में।
आज है रामनवमी, आज का बहुत अच्छा दिन है। सासू माँ ने मॉर्निंग में कहा कि आज ही ऑर्डर कर दो। फ़िलहाल हमने ये ऑफलाइन लिया है, तो मॉर्निंग में हमने ऑर्डर किया था और हमें शाम तक ये मिल चुका है। यह है वोल्टास का स्प्लिट एसी। फ़िलहाल ये मेरे रूम के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है, ये है ससुर जी के लिए। ससुर जी के रूम में ये लगने वाला है। मेरे रूम में ऑलरेडी लगा हुआ है, वो भी वोल्टास ब्रांड का ही है और एसी के मामले में मुझे ये ब्रांड काफ़ी अच्छी लगती है। तो ये देख लीजिए। और मेरे घर में कोई भी नई चीज़ आती है मैं आप सबके साथ ज़रूर शेयर करती हूँ, जैसे कि मैं आज कर रही हूँ। तो शाम के बज चुके हैं सात और मैंने ये फुटवेयर पहन रखे थे। मैंने सोचा इसका review एक छोटा सा मैं आप सभी के साथ शेयर कर देती हूँ। एक साल पहले मैंने ये अमेज़ोन से ख़रीदे थे। सजावट कुछ खास पर मैंने इसका review भी शेयर किया था। मैंने आज पहन रखे थे तो मैंने सोचा दोबारा से शेयर कर देती हूँ। आप डिज़ाइन देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत वर्क हो रखा है इसके ऊपर। एक साल हो चुके हैं पर जो वर्क है, जो मोती सिप्पी जो भी लगाई गई हैं इसमें अभी तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई है। थोड़े से गंदे हो रहे हैं, इग्नोर कर दीजिएगा। अब यूज़ कर रखे हैं उसके बाद ही review शेयर कर रही हूँ, ठीक है ना। छोटी सी हील है <laughs> जो काफ़ी कंफर्टेबल होती है, बट ये वॉक करने में बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। आप इन्हें पंद्रह बीस मिनट पहनेंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा, उसके बाद आपके जो हील्स है उसमें पेन होने लग जाएगा। तो इसलिए मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आए हैं, बट देखने में और वियर करने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। अब यहाँ मैंने गोल्डन कलर की पायल पहन रखी है और सिल्वर कलर के टोरिंग पहन रखे हैं, कुछ इस तरह का कॉम्बिनेशन बना रखा है। तो चलिए गाइस, यहीं पर वीडियो का सफ़र ख़त्म करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मिलती हूँ गाइस एक और नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.